हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। I hope आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। जैसा कि आपको पता है, आज आपके पास HP TET non medical का जो एग्ज़ाम हुआ है, जिसके आंसर की हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ऊपर आपको आइकन में जो है एक ऑप्शन मिल जाएगा, या आप प्लेलिस्ट में जाके प्रीवियस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, जिसमें हमने आपके पास physics and Indian GK, HP GK यानी जो जीके पोर्शन है उसकी वीडियोस हम आपके पास यहाँ पे डाल चुके हैं। इस सेक्शन में हम Chemistry सेक्शन को आपके पास कवर करेंगे। तो आइए, ज़्यादा समय आपका नहीं लूँगा क्योंकि अभी हमें और भी जो स्ट्रीम्स हैं उनके ऊपर भी काम करना है। तो आपके लिए यहाँ पे हम कुछ आंसर्स यहाँ पे लेकर आए हैं। बाकी इसके एक कंबाइंड वीडियो भी हम आपके पास लेकर आएंगे, जिसमें आप पूरे के पूरे जो ओवरऑल मटेरियल है उसको कवर कर सकते हैं। ओके, तो चलिए ज़्यादा टाइम आपका नहीं लेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके पास यहाँ पे यूरोट्रोपिन। जो यूरोट्रोपिन है उसका फॉर्मूला क्या है? एक्चुअली जो यूरोट्रोपिन आपके पास होता है उसे आप कहते हैं मिथाइले अमाइन। ओके, मिथाइले अमाइन यानी CH26NH4। Clear, CH26NH4, ये इसका फॉर्मूला होता है C6H12N4। Clear, यहाँ पे कॉमन करके लिखा हुआ है आपके पास CH2 और बाहर यहाँ पे 6, अंदर जाएगा तो यहाँ पे 6 और 12 अपने आप हो जाएंगे और NH4। Cassiterite is an ore of, जो कैस्टेराइट है आपके पास वो टिन का ओर होता है यानी Sn। और 3D atomic orbital has, देखिए इस पेपर में मैंने एक चीज़ देखी है कि काफ़ी क्वेश्चन ना गलत है बीच में, तो क्योंकि उनमें आप देखोगे बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न डाला गया है। अगर आप बात करोगे 3D की, तो 3D में अगर आपको मैं फॉर्मूला बताऊं तो जब बात आती है एंगुलर नोड की तो वो L बता देता है। ठीक है, तो आपको पता है S P D यानी 0 1 2, तो L तो एंगुलर नोड है, तो एक तो बन जाता है कि 2 एंगुलर नोड्स आपके पास यहाँ पे प्रेजेंट है। ठीक है, वहीं पे बात करते हैं रेडियल नोड्स की, तो n - L - 1 होता है। तो यहाँ पे अगर n - 2 - 1 करोगे तो यहाँ पे तो 3 है, ये तो 0 बन जाता है। तो मोस्ट प्रोबेबल आंसर जो आपके पास यहाँ पे है 2 एंगुलर नोड्स। ठीक है, नेक्स्ट है आपके पास which of the following beneficiation process is used for mineral Al2O3 2H2O। तो अगर जो लीचिंग प्रोसेस है आपके पास वो इसमें काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल जो है वो रहेगी। Which of the following halogen has highest bond energy. तो अगर सीक्वेंस देखें तो फ्लोरीन होना चाहिए, लेकिन आपको पता है फ्लोरीन का मॉलिक्यूल बहुत छोटा है, जिसकी वजह से इसमें थोड़ी सी स्टीरिक हिंड्रेंस हो जाती है। तो हाईएस्ट बॉन्ड एंथैल्पी आपके पास क्लोरीन की होती है। The first organic compound prepared as, तो फर्स्ट था आपके पास यूरिया, ठीक है, नेक्स्ट है आपके पास the oxidation number, यहाँ पे पूछा गया आपके पास आयरन का FeCO5, तो जो CO है एक न्यूट्रल लिगेंड है तो इसको तो 0 हो गया, यहाँ पे जाएगा 0, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट 0 है यहाँ पे, कितनी 0। Which of the following particle is most toxic? Soot, जो शूट होता है आपके पास वो बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होता है क्योंकि पार्टिकल काफ़ी स्मॉल होते हैं, डायरेक्टली आपके फेफड़े में जा सकते हैं और आपको लंग्स की डिजीज़ हो सकती है, डायरेक्टली आपके ब्लड में भी चले जाते हैं। The element used vulcanization of rubber, तो ये तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सल्फर का यूज होता है। BOD biochemical oxygen demand जो है वो ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट इन वाटर को आपके पास बताती है। Following reaction is an example of, तो आप देखेंगे ना यहाँ पे तो कार्बन आ रहा है और ऑक्सीजन को यहाँ से रिप्लेस कर दे रहा है, लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों हो रही है, क्योंकि जो C है यहाँ पे तो इसकी ऑक्सीडेशन 0 है, लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो नंबर बढ़ेगा और ये यहाँ पे 0 हो गया, लेकिन यहाँ पे तो कुछ ना कुछ है, तो यहाँ पे जो प्रोसेस हुई वो रिडॉक्स रिएक्शन है। कौन सी? Redox reaction. Cloud formation occur due to the process of, तो ये तीनों के तीनों प्रोसेसेस यहाँ पे आपके पास यूज होती है। इवेपोरेशन भी होगी, कंडेंसेशन भी होगी, ट्रांसपिरेशन भी आपके पास होगी जो प्लांट्स में आपके पास होती है। Composite fertiliser make the soil, तो जो कंपोज्ड फर्टिलाइजर होते हैं जो आपके पास ज़्यादातर जैविक खेती या जैविक जो फर्टिलाइजर होते हैं वो उसके अंडर आते हैं। तो आप देखोगे ना इसकी पीएच वेरी कर जाती है, ये 6 और 8 के बीच में रहती है आपके पास, ठीक है, बीच में होती है, तो ज़्यादातर ये न्यूट्रल फॉर्म में आपके पास होगी, यानी सॉइल में जैसे अगर बेसिक मीडियम है तो एसिडिक भी वर्क कर सकती है, बेसिक भी वर्क कर सकती है। तो थोड़ा सा इसमें जो क्वेश्चन में ना थोड़ा सा डाउट है अभी कि कौन सा जो है यहाँ पे आपके पास मोस्ट प्रोबेबल आंसर जो है यहाँ पे होगा, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर हम चलें तो हम न्यूट्रल या ऑल ऑफ the above के साथ यहाँ पे जा सकते हैं। Teeth decay start at the pH value of the mouth around 5.5 होगी तो खराब होना शुरू हो जाएंगे। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पूछ रहा है आपके पास, जब आप लेफ्ट साइड मूव करते हो यानी लेफ्ट टू राइट, ठीक है, लेफ्ट टू राइट चलेंगे तो आपको पता है इंक्रीज करते हैं, क्योंकि हेलोजन की सबसे ज़्यादा है तो इस साइड को क्या करेगी आपके पास इंक्रीज करेगी। आपके पास यहाँ पे नंबर ऑफ न्यूट्रॉन पूछ रहा है, तो आपको पता है जब आप एटॉमिक मास लिखते हो तो आप क्या करते हो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, तो ये इस साइड आके माइनस हो जाएगा आपके पास, तो 37 minus 17 this will be around कितना हो जाएगा आपके पास 0 2 20 जो है आपके पास यहाँ पे राइट आंसर है। टमरिंड कंटेन, जो इमली होती है आपके पास उसमें होता है टार्टरिक एसिड। आंट एसिड पूछ रहे हैं आपके पास, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को छोड़ के एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड हो गया, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हो गया, ये दोनों ही आपके पास क्या है यहाँ पे राइट आंसर, तो डी इसका राइट आंसर होगा।
Dash dash disease is caused by the air pollution, right answer is option number C, bronchitis, ठीक है। जॉन्डिस हो गया, टाइफाइड एयर वाटर पॉल्यूशन से होता है, मलेरिया एक प्रोटोजोआ डिजीज है आपके पास। नेक्स्ट है आपके पास dash dash is the lightest particle, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं आपके पास वो लाइटेस्ट पार्टिकल होते हैं, तो इलेक्ट्रोनेगेटिव चार्ज स्पीसीज होती है, यानी जो बीटा होगा आपके पास वो सबसे हल्का होगा, ठीक है। Particle is in water at 0 degree Celsius यानी 273 kelvin have dash dash energy compare to particle in ice, तो इसकी एनर्जी ज़्यादा होती है, ठीक है, क्या होती है, ज़्यादा होती है, <coughs> मोर, यानी सी जो है आपके पास यहाँ पे राइट आंसर है। Temporary hardness of water is remove the method of Clark method, Clark method से आप उसको रिमूव कर सकते हो। Dash dash oxide of nitrogen is coloured, तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ठीक है, NO2 जो है आपके पास क्या होगा, कलर्ड होगा। Potassium magnesium zinc react with, तो अगेन आपके पास थोड़ा सा यहाँ पे जो कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है वो आ चुका है, क्योंकि पोटाशियम रिएक्ट कर जाता है कोल्ड के साथ, लेकिन हॉट एंड स्टीम के साथ भी ये इजीली कर जाएगा अगर आप देखोगे, ठीक है। लेकिन अगर मैग्नीशियम की बात करते हैं तो मैग्नीशियम जो है वो कोल्ड के साथ रिएक्ट ही नहीं करता, ठीक है, ये कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट ही नहीं करेगा। जिंक हो गया, जिंक आपके पास इन दोनों के साथ रिएक्ट कर जाएगा। तो ये अगेन ये क्वेश्चन कुछ ऐसा है जिसमें ऑल ऑफ the above की तरफ हम जा सकते हैं, लेकिन फिर भी इसमें थोड़ा सा डाउट है अभी, ठीक है। तो इस क्वेश्चंस में आप खुद भी देख सकते हो कि हर एक जो है, चाहे पोटाशियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, हाईली रिएक्टिव हैं सभी के सभी, ठीक है, तो रिएक्ट कर जाएंगे, लेकिन कोल्ड वाटर के साथ थोड़ा सा इनका कंपैरिजन में थोड़ा सा यहाँ पे जो इश्यूज हैं वो आ रहे हैं। बाकी स्टीम के साथ ये सभी कर जाएंगे क्योंकि स्टीम में हाईली एनर्जी होती है तो ईजिली रिएक्ट कर जाएंगे। यही केस मैग्नीशियम में देखेंगे, लेकिन कोल्ड वाटर के साथ थोड़ा सा इशू आ रहा है, तो मे बी इसमें आपके पास स्टीम इसका आंसर हो सकता है, ठीक है। स्टीम या hot water all of the above में काफ़ी मुश्किल है यहाँ पे, तो इसको थोड़ा भी हम डाउट में रखते हैं, जैसे आपकी ऑफिशियल आंसर की आएगी वहाँ से ये और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास dash dash store in water, तो जो आपके पास वाइट फॉस्फोरस है। Bullet proof alloy steel contain zirconium उसमें आपके पास होता है। Active constituent of bleaching powder is CaOCl2, ठीक है, CaOCl2, 2 बाहर आएगा, क्लियर। नेक्स्ट है आपके पास dash dash pair show displacement reaction, तो silver nitrate solution and copper metal जो आपके पास है। Dash dash is maximum number of electron which can be accommodate in an atom Which the highest principal quantum number is 4। तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर यानी n की वैल्यू 4 है आपके पास, ठीक है, n की वैल्यू 4 है, यही हुआ ना आपके पास। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हाईएस्ट इलेक्ट्रॉन के लिए 2n² हम यूज करते हैं। हिंदी में देखें इसको तो डैश डैश इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या है जिसे उस परमाणु में रखा जा सकता है जिसमें अधिकतम प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की संख्या 4 होगी। तो आप अगर n भी देखोगे ना तो n में भी बहुत ज़्यादा आपके पास हो जाते हैं, ठीक है। अब डिपेंड करेगा क्योंकि फोर्थ में तो नहीं पूछ रहा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप देखोगे तो इसमें अराउंड 32 के आसपास आता है। लेकिन स्टार्टिंग से अगर काउंट करना हो, ठीक है, जैसे आप देखोगे 1s2, 2s आता है, 2p आपके पास आता है, 3s, 3p, 3d भी यहाँ पे पूरा कवर हो जाता है। फिर इसके बाद अगर आप देखोगे 4s, 4p, 4d and 4f आपके पास, इसमें देखोगे आप तो n² यानी 2 ही होंगे, इसमें 3 + 2 8 आपके पास हो जाते हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसमें 32 आपके पास आते हैं, कितने, यहाँ पे 32 आ जाएंगे, और इसमें थोड़ा सा इससे कम होते हैं आपके पास, तो 2 एंड यहाँ पे 8 और 8 10 18, ठीक है। इसमें टोटल कितने हो जाते हैं आपके पास 18। अब इनको जोड़ते हैं एंड थोड़ा सा इस क्वेश्चन में भी आप देखेंगे तो काफ़ी लंबा क्वेश्चन आपके पास ये बनाया गया है, 2 + 8 + 18 + 32, ठीक है। तो वैसे तो ज़्यादा आ गया आपके पास, क्योंकि इसको भी देखोगे तो 60 के अराउंड आपके पास आ रहा है, क्योंकि 2n² करके जो है ये इसका ज़्यादा बन रहा है, अराउंड 32 आएगा। तो यहाँ पे देखेंगे 10 से 18 है, 36 है, तो dash dash is the maximum number of electron which can accommodate in an atom of the highest principal quantum number. तो ज़्यादा से ज़्यादा थोड़ा सा इस क्वेश्चन में अब कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है कि इसका आंसर क्या होगा। अगर आपको, क्योंकि अभी हम इसको जल्दी जल्दी कर रहे हैं तो that's why, लेकिन आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसका क्या आंसर आपके पास हो सकता है। ओके, क्या क्वेश्चन है आपके पास, dash dash is the maximum number, आपको मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बताने हैं जो किस में आ सकते हैं जिसकी प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू ज़्यादा से ज़्यादा 4s हो, सॉरी 4 हो, तो 4 जो है वो 4f तक आपके पास जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल इलेक्ट्रॉन देखें तो 60 के आसपास आ रहे हैं, तो यहाँ पे तो वैसे 54 भी हो सकता है, लेकिन फिर भी इसका जो आंसर अगर आप सर्च भी करोगे, बुक्स में भी देखोगे तो वैसे तो 32 ही आपको ये मेंशन करता है, 32, ठीक है। लेकिन 32 यहाँ पे आपके पास नहीं है क्योंकि बनता है 2n² करके। ओके, तो 2 इंटू और n की वैल्यू 4 इंटू 4, तो यहाँ पे आपके पास 16 यानी ठीक है, 8 into 4 this will be equal to 32। बाकी आप एक बार मैं इसको क्रॉस चेक करके जो लेटेस्ट आंसर की हम आपको लाएंगे उनमें जो भी यहाँ पे ऑप्शंस है ना, या जिनमें कोई भी डाउट है वो सभी फुल आंसर की जो होगी उसमें उनके सोल्यूशन होंगे, क्योंकि जो यहाँ पे बच गए हैं क्वेश्चन, जो भी आप यहाँ पे थोड़ा सा हमें भी आंसर बताएंगे उनको हम क्रॉस चेक करके एक बार जो भी हमारे टीचर्स हैं then वहाँ से वेरीफाई करके आपको यहाँ पे आंसर्स क्लियर करेंगे। ओके, नेक्स्ट है आपके पास 1 mole of oxygen gas at standard temperature। तो ऑक्सीजन बेसिक मॉलिक्यूल के फॉर्म में रहता है, तो 6.022 into 10 raised to power 23 molecules of oxygen। ठीक है, बाकी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में विद the next question. तब तक के लिए thank you and have a nice day.